ओम नमः परमहंसाय स्वादित्यचरणकमलचिन्तनमकरन्दाय भक्तजनमानसनिवासाय श्रीरामचंद्राय नमः। परमाध्यक्ष स्वयं प्रभु, इस जमात के जो ये इंटरनेशनल जमात है, ये संपूर्ण विश्व में जो काम करती है, ऐसे जमात के जो इमाम Mirza साहब हैं, उनको मैं सलाम करता हूँ। और भारतवर्ष में काम करने वाले Mohammad इमाम साहब गौरी, उनका मैं तहे दिल से सम्मान करता हूँ। अयोध्या की पावन भूमि से मैं चल कर के आया हूँ। जगत गुरु रामानुजाचार्य स्वामी पुरुषोत्तमाचार्य जी का प्रतिनिधि बनकर के अयोध्या संपूर्ण विश्व में परिचित है। भगवान राम जिस प्रकार से इस पवित्र भूमि Qadian से संपूर्ण विश्व में इंसानियत का धर्म का संदेश लेकर के यहाँ की जमात कार्य कर रही है, इसी प्रकार से संपूर्ण विश्व में शांति हो, सभी खुशहाल हों, सभी के अंदर मानवता स्थापित हो, उसका संदेश लेकर के अयोध्या से भगवान राम चले और उन्होंने अपने कालखंड में संपूर्ण विश्व को शांति का और मानवता का संदेश दिया। वास्तव में ये जो भारत की भूमि है, यहाँ पर समय समय पर अनेक प्रकार के दूत, पैगंबर, फरिश्ते जिनको आप कहते हो, उनका अवतार होता रहता है। ये भारत की भूमि ही पवित्र भूमि है, दूतों की भूमि है, फरिश्तों की भूमि है और उसी का ये पवित्र क्षेत्र जिसको हम Qadian कहते हैं, तीर्थ कहते हैं, जिसको आप पाक बोलते हो, तीर्थ का मतलब ही होता है पवित्रता। कोई भी धर्म आपस में लड़ाई झगड़े का संदेश नहीं देता है और हर धर्म मानवता का धर्म है, प्रेम का संदेश देता है। मैं तो आपको केवल एक बात कहने आया हूं, आप जिस धर्म पर कायम हैं, आप जिस धर्म को मानते हैं, वही धर्म से आपका कल्याण होने वाला है। उसको आप ईमानदारी से पालन करें, उसी से आपका कल्याण होगा। किसी के लिए भी आप सख्त जुबान में कोई भी लफ्ज ना बोलें, ऐसा मेरा आग्रह है, ऐसा निवेदन है। अगर परमात्मा को शक्तियत पसंद होती, अगर उसको कठोरता पसंद होती, तो जुबान में भी हड्डी होती।
अगर परमात्मा को कठोरता पसंद होती तो जुबान में हड्डी होती। किसी व्यक्ति ने कहा, कुदरत को ना पसंद थी शक्ति जबान में, कुदरत को ना पसंद थी शक्ति बयान में, इसीलिए तो नहीं दी हड्डी जुबान में, इसीलिए तो नहीं दी हड्डी जुबान में। आप प्रेम करो, स्नेह करो, आपस में एक मानव धर्म का पालन करो, हर व्यक्ति का सम्मान करो। और जो आपकी उपासना पद्धति है, जहां भी रहिए, विश्व के किसी भी कोने में रहिए, उसको ईमानदारी पूर्वक उसका निर्वाह करते रहिए। यही हमारा संदेश है, यही हमारे पूज्य महाराज जी का संदेश है। एक शब्द है जिसमें आप जानते होंगे, हिंदी में शब्द है भोजन, और हम अपनी उपासना पद्धति को भजन कहते हैं। तो भोजन और भजन में अंतर क्या है? भोजन और भजन में केवल मात्रा का अंतर है। भोजन में आप भोजन शब्द लिखिए तो उसमें ओ की मात्रा लगती है, और भजन में कोई मात्रा नहीं है। संदेश क्या है कि भोजन तो मात्रा में करो, डाइट तो मात्रा में लो, लेकिन परमात्मा की बंदगी, परमात्मा की इबादत आप मात्रा में ना करो। जो समय मिले, जैसा समय मिले, उसमें करते रहो, करते रहो, करते रहो। आपकी इबादत आपका कल्याण करेगी, कल्याण करेगी। और आप, मैं महाराज जी की तरफ से आप लोगों के लिए संदेश देता हूं कि आपका धर्म, आपका संप्रदाय पूरी विश्व में छा जाए, ऐसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।
नाराय तकबीर।